हेलो फ्रेंड्स, एक और इजी और क्विक रेसिपी लेके आ रही हूँ। ये हेल्दी भी है क्योंकि इसको मैं डीप फ्राई नहीं कर रही। आलू लेने हैं, प्याज डालने हैं, नमक, लाल मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ब्रेड लेनी है, ब्रेड के चारों साइडों को काट लीजिए, उसको फिर बेलने से बेल लीजिए। बेलने के बाद उसके अंदर आपने आलू की यही स्टफिंग करनी है। थोड़ा सा पानी लगा लेना साइडों को रैप करने के लिए, वो ईजीली इसका रोल बन जाएगा। इसको रैप कर लें, सारे पीसीस रेडी कर लिए और इसके जो साइड्स हैं उसको बिल्कुल फेंकना नहीं है आपने, उसको air fryer में ही कर लीजिए। फिर उसको मिक्सी में आप ग्राइंड कर लेना, वो आपके ब्रेड क्रम्स के काम आएंगी। फिर इन जो जितने भी पीसीज हैं इसमें थोड़ी सी ऑयलिंग कर लीजिए, दोनों साइड पे ऑयलिंग कर लेना। फिर उसके बाद air fryer में आपने एक एक पीस रखना है और उसके बाद इसको 180 डिग्री में आपने पाँच मिनट के लिए एक साइड से इसको गोल्डन ब्राउन करने के लिए रखना है। फिर दूसरी साइड भी आपने चेंज कर लेनी है, वो भी आपने पाँच मिनट के लिए रखना है। टोटल ये डिश टेन मिनट्स में रेडी हो जाती है। अगर जिसके पास air fryer नहीं है वो आप उसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं ऑयल में। उसके बाद ये आपकी डिश एकदम रेडी हो जाएगी। जब पूरे गोल्डन ब्राउन हो जाए, इसको आप चाय या कॉफ़ी जिसके साथ भी आप खाना चाहते हैं इंजॉय करें। और ये हेल्दी और डाइट वालों के लिए बेस्ट डिश है।